प्यारे दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का फिल्मी गड़ पर दोस्तों जहां आपको फिल्म और मनोरंजन जगत की चानकार ये मिलती हैं दोस्तों ऐसे ही आज वीडियो में हम बताएंगे कि बाली बुट के वो शात सितारों की जो कोई 58 साल का है तो कोई 52 साल का है लेकिन बाली बुट के इन सात सितारों ने अब तक शादी नहीं रचाई है और शौर तो आप तब हो जाएंगे जब तीसरा नाम सुनेंगे तो दोस्तों देद न करते हुए आए शुरू करते हैं इन सब के बारे में बताएंगे इस वीडियो में बस आप से बुज़ा इसकी वीडियो को पूरा देखे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें आपको इंटरस्टिंग बाली बुट की कवरें ऐसे ही सुन अब तक साधी नहीं रचाई है और हसी खुजी अकेल ही अपने जिन्दगी जी रहे हैं इस लिस्ट में पहला नाम सलमान खान का आता है और जो लिस्ट में तीसरा नाम है वो बड़ा सौकिंग है तो चलिए आपको उन सितारों के नाम से वाकिफ कराते हैं दोस्तों पहला सलमान खान 58 साल के हो चुके हैं लेकिन इन्होंने अब तक साधी नहीं की है हलाकि साधी को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा में सलमान खान ही रहते हैं बता दे वैसे तो सलमान खान का नाम कई अब नित्रियों के साथ जुड़ा लेकिन बात साधी तक अब तक नहीं पहुची दोस्तों दूसरा नमबर आता है सुस्मिता सेन का जल्वा आज भी पर्दे पर बरकरार है देखने को मिल रहा है कि वो लगातार फिल्में कर रही है और अब तक उनकी उमर 48 साल की हो चुकी है दोस्तों सुस्मिता की खुबसूर्टी अब तक बरकरार है लेकिन उन्होंने 50 साल की तब्बू अब तक मारी है उन्होंने भी अब तक साधी नहीं रचाई है लेकिन एक्टिंग में वह अब भी सक्री है और लगातार फिल्मों में काम करती नजर आ रही है दोस्तों अगला नाम आता है अमीशा पटेल का ब्लागबास्टर फिल्म कहोना प्यार है से ब अगला नमबर आता है उदय चोपडा का ब्लागबास्टर फिल्म मोहबते से अब फिल्मों में कदम रखने वाले उदय चोपडा अब 51 साल की उमर में सिंगल है और उन्होंने अभी भी साधी नहीं रचाई है यूटू उदय ने कई ब्लागबास्टर फिल्मों में काम किय वह 47 साल के हो चुके हैं लेकिन अभी तक उन्होंने साधी नहीं की है दोस्तों पास्ट का जो नंबर आता है वो है अच्छे खन्ना का इस लिस्ट में आकरी नाम आता है दिगज अमनेता बिनोत खन्ना के बेटे अक्छे खन्ना का जिनकी उमर लगवग 50 से 60 के बीच में है दोस्तों ऐसे और इंटरस्टिंग वीडियो लेकर हाजिर होते रहें बस आप से गुजारीजी के चैनल के सब्सक्राइब करें अधर प्रेटफरम पे देख रहें अधर फालो करें मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद